प्रेदितों के कामों का वर्णन बाईस्वा अध्याय मैं तो यहुदी मनुश्य हूँ जो किलिकिया के तरसुस में जन्मा परंतु इस नगर में गमलियल के पाउं के पास बैठ कर पढ़ाया गया और बाप दादों की विवस्ता की ठीक रीती पर सिखाया गया और परमेश्वर के लिए ऐसी धुन लगाये था जैसे तुम सब आज लगाये हो और मैंने पुरुष और स्त्री दोनों को बांध बांध कर और बंदी ग्रह में डाल डाल कर इस पंध को यहां तक सताया कि उन्हें मरवा भी डाला इस बात के लिए महायाजक और सब पुरुनिये गवाँ हैं कि उन में से मैं भाईयों के नाम पर चिठियां लेक कर दमिश्क को चला जा रहा था कि जो वहां हो उन्हें भी दंड दिलाने के लिए बांध कर यरुषले में लाओं जब मैं चलते चलते दमिश्क के निकट पहुँचा तो ऐसा हुआ कि दो पहर के लगभग एका एक बड़ी जोती आकाश से मेरे चारों और चमकी और मैं कि हे प्रभू तू कौन है उसने मुझसे कहा मैं ईश्यू नासरी हूँ जिसे तू सताता है और मेरे साथियों ने जोती तो देखी परंतु जो मुझसे बोलता था उसका शब्द न सुना तब मैंने कहा हे प्रभू मैं क्या करूँ प्रभू ने मुझसे कहा उठकर दमिश् तो मैं अपने साथियों के हाथ पकड़े हुए दमिश्क में आया और हनन्या नाम का विवस्ता के अनुसार एक भक्त मनुश जो वहां के रहने वाले सब यहूदियों में सुनाम था मेरे पास आया और खड़ा होकर मुझसे कहा हे भाई शाओल फिर देखने लग उसी घड़ी मेरे नेत्र खुल गए और मैंने उसे देखा तब उसने कहा हमारे बाप दादों के परमिश्वर ने तुझे इसलिए ठराया है कि तू उसकी इच्छा को जाने और उस धर्मी को देखे और उसके मुह से बाते सुने क्योंकि तू उसकी और से सब मनुश्यों के सामने उन बा पापों को धो डाल। जब मैं फिर यरुश्लेमें आकर मंदिर में परातना कर रहा था तो बेसुध हो गया और उसको देखा कि मुझ से कहता है जल्दी करकि यरुश्लेम से जट निकल जा क्योंकि वे मेरे विश्या में तेरी गवाही न मानेंगे। मैंने कहा हे प्रभु वे तो आप जानते हैं कि मैं तुझ पर विश्वास करने वालों को बंदी ग्रह में डालता और जगा जगा आराद नालाय में पिटवाता था, और जब तेरे गवाह स्टिफनुस का लोहु बहाया जा रहा था, तब मैं भी वहां खड़ा था, और इस बात में सहमत था, और उ उसने मुझ से कहा चला जा, क्योंकि मैं तुझे अन्य जातियों के पास दूर दूर भेजूंगा, वे इस बात तक उसकी सुनते रहे, तब उचे शब्द से चिलाए कि ऐसे मनुष का अंत करो, उसका जीवित रहना उचित नहीं, जब वे चिलाते और कपड़े फेकते और प्रकाश में धूल उडाते थे, तो पल्टन के सुबेदार ने कहा, कि इसे गढ़ में ले जाओ, और कोडे मार कर जाचो, कि मैं जानू कि लोग किस कारण उसके विरोध में ऐसा चिला रहे हैं, तब उन्होंने उसे तस्मों से बांधा, तो पॉलूस ने उस सुबेदार से जो पास खड़ा था, कहा, क्या यह उचित है कि तुम एक रोमी मनुष को, और वह भी बिना दोशी ठराए हुए कोडे मारो, सुबेदार ने यह सुनकर पल्टन के सरदार के पास जाकर कहा, तू यह क्या करता है, यह तो रोमी मनुष है, तब पल्टन के सरदार ने उसके प पाया है, पौलुस ने कहा, मैं तो जन्म से रोमी हूँ, तब जो लोग उसे जाचने पर थे, वे तुरंट उसके पास से हट गए, और पल्टन का सरदार भी यह जानकर, कि यह रोमी है, और मैंने उसे बांधा है, डर गया, दूसरे दिन वे ठीक ठीक जानने की इच्छा से कि यहूदी उस पर क्यों दोश लगाते हैं, उसके बंधन खोल दिये, और महायाजकों और सारी महासभा को इखटे होने की आग्या दी, और पौलुस को नीचे ले जाकर उनके सामने खड़ा कर दिया.